वन्दे मात्रम दी अस्टोरांज, तोड़े वे विल सी दी फर्स्ट पार्ट अफ यॉनिट फोर अफ इंग्लिश सब्जेक्ट अफ टेंडर शिक्स एन दी फर्स्ट पार्ट इस एबाट दी स्टोरी एन इंडियन अमेरिकन वोमन इन स्पेस कल्पना चावला तो बच्चो अपने इस वीडियो में क्या देखेंगे इस वीडियो में एक स्टोरी देखेंगे एक भाड़तिय अमेरिकन नारी जो अंतरिक्ष में गई थी जिसका नाम था कल्पना चावला ओके बच्चों तो ये स्चोरी शुरू करने से पहले अपने कुछ देखते हैं क्या देखेंगे In 1997, an Indian-American Kalpana Jawla was part of international crew abroad the US Space Shuttle Columbia Becoming the first woman born in India to go into space Sadly, the second mission in Columbia ended in tragedy तब क्या कह रहे हैं कि 1997 की बात है तो तब क्या था कि एक भारतिय अमेरिकन नारी जिसका नाम Kalpana Jawla था वो अंतराश्ट्रियस तर पे वो US Space Shuttle जो कॉलम्बिया का था कॉलम्बिया का है था उसमें वो सदस्य बनी थी और वो पहली ऐसी नारी थी जो इंडिया में जन्मी थी और अंतरिक्ष में गई थी पर दुख की बात यह है कि कॉलम्बिया का दूसरा मीशन वो एक बहुत ही शोकपूर्न घटना में खतम हुआ था तब देखते है अब क्या कह रहे है आगे कि तब क्या कह रहे है कि स्पेस शटल क्या होता है यानि अंतरिक्ष यान होता है जो बहुती थोड़ी जगह में बनाया जाता है जैसे रॉकेट होता है और वो अंतरिक्ष में जाने के लिए वहाँ आपे ट्रावेल करने के लिए बनाया जाता है जैसे कि example अपने प्रूथवी से लेके अंतरिक्ष के station तक जाए उतना ही उसे बनाये जाता है Use a dictionary to do the task below अब आप सबको क्या करना है? Dictionary अपने हाथ में लेनी है और नीचे दिये हुए जो भी underline किये हुए words है उनके meanings आपको ढूनके लिखने हैं यहाँ पे तो मैं आप सबको क्या करूँगी हिंदी में मतलब बताऊँगी पर आपको dictionary में से ढूनने है meaning और English में ही इसके meanings लिखने है तो क्या है पहला? Find out the meanings of the following words and phrases Look up the words underline the phrases तो आप क्या कह रहे हैं? कि आपको नीचे दिये हुए words और phrases के meaning ढूनने है और underline के हुए उसके आपको ढूनने है ओके तो पहला पहला क्या है? तो पहला है naturalized US citizen यानि क्या होता है? naturalized यानि देशी अकुरूत बराबर जिस देश में रहते हैं उसके देशी अकुरूत कहते है फिर दूसरा space space यानि क्या होता है? अंतरीक्ष फिर frontiers frontiers of space यानि सेमांत frontiers यानि सेमांत space की जो सीमा होती है उसे कहते हैं फिर abode abode यानि समीप पास में lift off और how is it different from take off तो lift off का मतलब भी उडान भरना होता है और take off का मतलब भी उडान ही भरना होता है पर take off किसे कहते हैं तो अपने जब plane में या aeroplane में कहीं जाते हैं तो वो यहां से उपर उठता है उडान भरने के लिए तो उसे take off कहते हैं और lift off किसे कहते है, जो अंतरिक्ष में जाते है, space के लिए, rocket है, फिर space shuttle है, उनके लिए जो धर्ती में लगे हुए होते हैं, और उसको पुरा उठाते हैं, अंतरिक्ष में या कहीं पे जाने के लिए, तो उसे lift off कहते हैं, ओके, अब next क्या है, crew, crew यानि क्या होते है, करमीदल जो कोई भी mission होता है, उसमें सारे करमचारी होते हैं, उसमें जो सदसी होता है, उसे करमीदल कहते हैं, अब देखो, notice the spellings of these words in the lesson, airplane program, this is how these words are spelled in American English, airplane program, how are they spelled in British English, तो वो आपको डुनना है, कि British English में इसे कैसे कहते है, airplane, program, ऐसे कहते हैं या कैसे कहते हैं वो, आपको Google में से साच करके लिखना है, ओके, अब क्या है a news report, तो एक news की report लिखी हुई है नीचे, वो पढ़ते हैं, tragedy in space, US space shuttle Columbia breaks into flames, तो आब क्या कह रहे हैं, कि अंतरिक्ष में एक शोकपूर्ण घटना हुई है, tragedy यानि शोकपूर्ण घटना, कहां पे space यानि अंतरिक्ष में, तो US space shuttle यानि अंतरिक्ष यान जो कॉलंबिया का था, वो उसको क्या हुआ हैं, आग लग गई हैं, आग की लपेट में आया हैं, और बहुत सारे टुकडों में तूट गया है, in an unprecedented space tragedy, US space shuttle कॉलंबिया कैरिंग इंटिया बॉन अमेरिकन एस्ट्रोनेट कलपना चावला और शीक्स अदर्स ब्रोक एपार्टीन फ्लेम्स एटिट्स ट्रेक्ष ट्रेकास तोड़्स लेंडिंग स्ट्रिप अन सेटरड़े 1st February 2003, killing all seven on board, तो आप क्या कह रहे है कि एक बहुत अभुत पूर्व घटना हुई है, यानि कि अपने कुछ सोचा नहीं हो, वैसी अभुत पूर्व घटना हुई है अंतरिक्ष में, तो क्या हुआ है कि US space shuttle कॉलंबिया का था, वो इंडिया की जन्मी हुई, अमेरिकन की भी, वो अंतरिक्ष यातरी कलप मेर के पास आया था और लेंड करने वाला था अपनी पटी पे, पहली February 2003 शनिवार को और फिर वो आख की लपेट में आ गया और जाहाज पर ही सातो सात करमचारी मर गये थे तो क्या कह रहे है कि जो shuttle था यान था उसने अपना कॉंटेक नासा के साथ करीबन सुभे 9 बजे और इंडियन स्टेंडर टाइम के हिसाब से शाम के साड़े सात बजे जब वो लेंडिंग करने वाला था और वो कितनी उच्चाई पे उड़ान भर रहा था तो इट वो दो लाग फीट की उच्चाई पे उड़ रहा था और बीस हजार किलोमेटर पर घंटे की ते जरफतार से दोड रहा था जब उसने अपना क्या था कॉंटेक्ट लॉस कर दिया यानि छोड दिया किस के साथ तो नासा के साथ कॉलम्बिया है लिफ्टेड ओफ उन 16 जैनेरी 2003 फ्रम थे कैनेडी स्पेस सेंटर फ्लॉरीडा इट है इट सेट इन अर्बिट वर सिस्टीन देज़ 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 तो क्या के रहें कि कॉलम्बिया ने अपने उस यान को की उड़ान कब भरी थी? 16 जैनियरी 2003 को और कहां से तो कैनेडी स्पेस सेंटर फ्लॉरीडा से और वो और्बिट में यानि क्या कहते हैं कि परिक्रमा और्बिट को तो यहां पर और्बिट है न उसे परिक्रमा कहते हैं परिक्रमा में 16 दिन लगाए थे और उस 16 दिन में जो सातो करमीदल थे अंदर क उतना चावला सहीद उन लोगों ने असी एक्सपिरिमेंट किये थे नीचे लेंडिंग करें उससे पहले आने लगें वापिस उससे पहले असी एक्सपिरिमेंट किये थे तो ये कॉलम्बिया का कौन सा यान था 28 वन तो 28 मा स्पेस फ्लाइट था और ये जो यान था शटल था वो ऐसे कह रहे थे कि वो इतना अच्छा था कि 100 बार वो आ जा सकता था फ्लाइट भर सकता था तो अब अपने क्या करेंगे अपने शुरू करते हैं ओके इस योनिट को इस स्टोरी को कलपना चावला said that she never dreamed as a child in करनल that she would cross the frontiers of space तो कलपना चावला क्या कह रही है कि करनल में जब वो जन्मी थी तो एक बच्ची तरीके उसने कभी सपना भी नहीं देखा था कि वो कभी अंतरिक्ष की सिमाएं पार भी करेगी तो ये उसके लिए काफी था कि उसके पेरेंट्स ने उसे एंजिनियरिंग कॉलेज करने दी टेगर स्कूल से ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ उसके बाद उसको एंजिनियरिंग स्कूल में जाने की परमीशन दी आफ्टर अ बैचलर अफ साइंस डिग्री इन एरोनाटिकल एंजिनियरिंग अगेंस ग्रेट ओपोजिशन फ्रम हर फादर शी वेंट फॉर अ मास्टर्स डिग्री टु दे यॉनाइट स्टेट अफ अमेरिका तो उसने बी एस सी कहां से की थी बैचलर अफ साइंस डिग्री किसमें की थी एरोनाटिकल एंजिनियरिंग में उसमें की थी यानि की वेमानिक एंजिनियरिंग में उसने की थी और उसके पीता के खिलाफ जाके उसने किया था और Master's Degree उसने USA यानि United State of America से किया था She later earned her PhD in Aerospace Engineering और उसके बाद उसने Antrix की Engineering में PhD की थी Kalpana Chawla was the first Indian American woman astronaut to blast off from तो Kalpana Chawla कौन थी? पहली Indian American woman थी, स्त्री थी जो क्या किया था? Antrix में उसने जाके क्या किया था? Blast off launch pad at Canaveral, Florida and participate in a successful mission in space तो वो पहली ऐसी Indian American woman astronaut थी, जो इसने उडान भरी थी कहां से? तो Cap Canaveral, Florida के launch pad से और एक Antrix में एक successful mission में उसने भाग लिया था तो Kalpana Chawla कौन है? देखना है ये रही ये जो है ना लेडी, ये Kalpana Chawla है ओके ये इंडिया में जन्मी थी और फिर कहा की देशिया क्रूत हो गई थी कहां रहती थी USA में Her family from India cheered along with the staff at the Kennedy Space Center as they watched the Columbia Liftoff तो उसका परिवार जो इंडिया में रह रहा था वो वहां से उसे cheer up कर रहा था और Kennedy Space Center से वहां उसके staff कर रहे थे जैसे Columbia ने उडान भरना शुरू किया था तो सारे ऐसे cheer up कर रहे थे Kalpana was born in Colonel Haryana but was a naturalized US citizen married to flight instructor Jean Perry Harrison तो Kalpana थी वो Colonel Haryana के Colonel में जन्मी थी पर वो कहां की थी वो राष्ट्रिय क्रूत US citizen थी यानि US की नागरिक बन गई थी और उसने शादी Jean Perry Harrison से की थी जो एक flight का instructor था जो सबको ऐसे सुचना देता है न वो instructor था Besides being an astronaut she was licensed to fly single and multi engine land airplanes, single engine seaplanes and gliders तो एक astronaut होने पर वो और क्या क्या थी तो एक single से लेके multiple एक से लेके ज्यादा engine वाले थल, land, वायू यान, aeroplanes उडा सकती थी उसका license मिला हुआ था उसे और single engine वाले जलियान भी वो उडा सकती थी और gliders भी She was also a certified flight instructor तो उसके पास certificate भी था flight instructor का After qualifying as a pilot, Kalpana began to consider another challenge applying to NASA Space Shuttle program तो क्या कह रहे है कि पाइलोट बनने के बाद, पाइलोट की exam उसने पास कर ली थी तो उसके बाद उसने दूसरी चुनवती ली तो क्या ली थी कि उसने NASA के Space Shuttle program में उसने क्या क्या था apply किया हुआ था She was first hired as a research scientist at NASA तो उसको पहले क्या क्या था, NASA वालो ने उसने research scientist के लिए ले लिया था, चुन लिया था In 1994, she was selected by NASA for training as an astronaut और 1994 में उसको NASA वालो ने किसके लिए, तो astronaut में यानि अंतरिक्ष में क्या करने के लिए, ट्रेनिंग देने के लिए, यानि अंतरिक्ष यातरियों के प्रशिक्षन के लिए उसे चुन लिया था When asked what it was like being a woman in her field, she replied, I really never ever thought while pursuing my studies or doing anything else that I was a woman or a person from a small city or a different country तो जब उसे पुछा गया कि तुम्हारे field में, तुम्हारे शेतर में तुम एक नारी हो और तुम्हें अब कैसा लग रहा है तो उसने कहा कि मैंने कभी भी ऐसा नहीं सोचा था कि जब मैं पढ़ाय कर रही थी या कुछ और कर रही थी तो एज नारी होते हुए मैं इतने छोटे शहर से या अलग कंट्री से होते हुए मैं इतना सब कुछ कर पाऊंगी I pretty much had my dreams like anyone else and I followed them and people who were around me fortunately always encouraged me and said If that's what you want to do carry on तो बाकी सारों की तर मेरे भी सपने थे और मैं उन सपनों के पीछे पीछे दोड़ती रही और नसीब इतना अच्छा था कि मेरे आसपास जो भी सारे थे उन लोगों ने मुझे प्रोचसाहित किया और मुझे कहा कि अगर तुम्हें जो करना है तो वो करो तुम्हें जो भी चाहिए तुम्हें जो करना है वो तुम करो Kalpana's first space mission in the space shuttle Columbia was 15 days, 16 hours and 34 minutes long तो Kalpana का पहला जो अंतरिक mission था वो space shuttle Columbia में तो वो कितने दिन का था? 15 दिन, 16 गंटे और 34 मिनित लंबा था During this time she went around 252 times traveling 10.45 million kilometers तो इस time वो प्रुथवी के बाहर 252 बाहर घूमी थी कितने बाहर? 252 times वो घूमी थी और कितने किलोमेटर? तो 10.45 million kilometers तक उसने traveling की थी The crew included a Japanese and a Ukrainian astronaut तो उसके साथ उस time कौन कौन था? एक Japanese था और एक Ukrainian क्या था? अंतरिक्स वो थे बराबर अंतरिक्स यातरी भी थे उसके साथ The crew performed experiments such as pollinating plants to observe food growth in space and test for making stronger metals and faster computer chips All for a price tag of about 56 million dollars तो अब क्या कह रहे हैं कि सारे वो वहाँ पे क्या करे थे? सारे वहाँ पे experiments कर रहे थे कैसे experiments कर रहे थे वो लो? तो जैसे कि pollinating plants यानि पौधों का परागमन करना और देखना कि पौधों जो भी खाने की चीज़े हैं वो space में कैसे बढ़ती है, ग्रो करती है और टेस्ट कर रहे थे कि जो बहुत ताकतवर धातु है और computer chips है faster वो सारे वहाँ पे कैसे रहते है और जिस साब का खड़चा कितना था इन साब का experiment करने का तो 56 million dollars जितना उतना उसका खर्च था On the Saturday night when the news about the Columbia disaster broke there was a shock and disbelief तो अब कब की बात हो रही है? शनिवार रात की बात हो रही है कि जब सबको ये समाचार मिला की Columbia का जो अंतरिक्षियान गया था उसमें क्या हुआ था? तो उसमें एक tragedy disaster हो गया था वो टूट गया था तो सारे अचंबे में पड़ गये थे और कोई भी मान ही नहीं रहा था कि ऐसा हुआ था तो ये देखो ये फोटो में आप सबको क्या दिख रहा है? Space shuttle है ये और ये lift off कर रहा है उडान भरने की तयारी में है The town of Colonel spent a sleepless night as thousands of households stay glued to the television sets in the hope that Kalpana and the crew had somehow survived तो अब क्या कह रहे है कि Colonel का town Colonel पूरी रात जागता रहा कोई नहीं सुआ था क्योंकि हजारों वहां की जो household घर की ओड़ते थी वो सारे टीवी से चिपके हुए थे और सब ऐसी उमीद करे थे कल्प की कल्पना और उसके जो साथी थे वो कैसे भी बच जाए A journalist wrote तो अब journalist है वो उसने लिखा है She was a heroine It takes enormous ability to become an astronaut You need to know a lot about everything From biology to astrophysics To aeronatical engineering तो उसने लिखा था कि कल्पना चावला एक heroine थी और बहुत थी वीशाल योग्यता होनी चाहिए एक अंतरीक्स यातरी बनने के लिए और उसे सब कुछ पता होना चाहिए Biology से लिखे Astrophysics यानि नक्षतरों के भौतिक तत्वों का भी पता होना चाहिए और फिर Aeronautical Engineering तक सब कुछ उसे पता होना चाहिए एक अंतरीक्स यातरी बनने के लिए In this age of super specialization, you must have encyclopedic knowledge to be an astronaut Her achievement is awe-inspiring तो अब क्या कह रहे है कि इस उमर में इतने सारे गुण होने चाहिए और उसके लिए आपके पास बहुत ही विश्वकोज, बहुत ही सारा गनान होना चाहिए एक astronaut बरने के लिए और उसकी उपलब्दिया तो विश्मयकारी प्रेरना दायक थी यानि awe-inspiring थी, awe-inspiring यानि विश्मयकारी प्रेरना थी तो उसकी उपलब्दिया किसकी कल्पना चावला की For millions of young Indians, the story of कल्पना चावला a girl from a small town who touched the sky had become an inspiration तो यहाँ पे जो young Indians है उनके बहुत सारे millions of young Indians है उनके लिए कल्पना चावला की story जो एक छोटे town से आय थी और जिसने आसमान को चुलिया था वो एक बहुत प्रेरना दायक थी In a message that she sent from a board the space shuttle Columbia to students of her college in Chandigarh कल्पना सेड The path from dreams to success does exist तो अब क्या कह रहे है कि कल्पना चावला वहाँ पे space shuttle Columbia से उसने एक message भेज था यान में से उसके जाहाज में से उसने एक message भेज भेज था किसके लिए तो उसके चंदिगर के college के students के लिए और कल्पना चावला ने कहा था कि सपनों से लेके success तक की राह होती है वो exist करती है तो अपने सपने देखे और उसको पाए और उस पे सफल हो जाए तो उसका रास्ता है May you have the vision to find the courage to get on into तो के आपके पास उसको देखने की ड्रश्टी होनी चाहिए और साहस होना चाहिए कि आप उसके अंदर उत्रो wishing you a great journey आपको एक लंबे सफर के लिए wish करती हो there will surely be many who start off on this journey to fulfill their dreams और बहुत सारे ऐसे होंगे जो इस जर्नी पे अपने सपने पूरे करने के लिए शुरू करेंगे ओके तो बच्चो सबको समझ में आगे story ओके तो यह story कहां से लिए है adapted from Spain January February 1998 से वहां के जर्नल से लिए हुई है ओके तो अब आप सबको क्या करना है कि जो भी new difficult words हो उनको आपको dictionary में से ढूनना है और लिखना है रेक्स्टार ओफ notebook में और आगे जो table दिखा है था उसमें मैंने कहा था ना कि मैं आप सबको हिंदी के मतलब दिखा रही हूँ पर आपको English के dictionary में से ढून के लिखने है वो भी करने है आपको और spell out कैसे करते है American English में, British English में दोनों के कैसे difference आते है वो भी देखने है और पूरी story को recite करना है ओके? वन दे मातराम